जैपुर से बड़ी कबर आ रही है जहाँ पर महापौस्वाम्या गुर्जर और्चक निरक्षन कर रही है जैपुर में कोचिंग संस्थानों का और्चक निरक्षन किया जा रहा है महापौस्वाम्या गुर्जर और्चक निरक्षन कर रही है आपको बदा दे कि दिली में कोचिंग संस्तान खर उतर रहे या नहीं या उन्यमों का उलंगन किया जा रहा है तमाम चीजों की जांच परताल को लेकर प्रिशासर अलर्ट है खुद कोचिंग संस्तान का उचक निरक्षन करने के लिए पहुंची है महापॉस सौम्याग गुर्जर और देखे कि सरीके से पर पूरी तरह से आक्टेव सौम्याग गुर्जर नजर आ रही है जो कोचिंग के संस्तान चनाने वाले लोग हैं स्टाफ है जो प्रवंदर है उनसे बास्तिर कर रही है और जानने की कोशिश कर रहे है कि क्या बेल्टिंग गालोज का उलंगन तो नहीं हो रहा क्या सुरक अब इसी घटना से सबक लेते हुए यहां पर फॉर्वर्ट दे जा रहे हैं यहां पर आप एसी जैसे रख सकते हैं यहां पर फॉर्वर्वर्ट दे जा रहे हैं पर फॉर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् कि क्या यहाँ पर उलंगन की जा रही है या फिर नियम के वुदाबिंग तमाम चीज़े हैं इसी को समझने के लिए आप पर खुछ जमीन पर और चिक निदक्षन करने के लिए महापौस ओम्या गोर्जर तस्वीर आपके सामने जापूर से अरबाज हमाई साथ लाइफ जोड़ गए हैं अरबाज तस्वीर जो आपने भेजी हम अपर दर्शकों तक पहुँचा रहे हैं इस वक्त क्या कुछ चल रहा है कौनचे कोचिंग संस्तान में है और क्या सभी कुछ फॉलो करते हुए नहीं है बिल्डिंग पर्मिशन इनके बास में नहीं है तो यह सब चीजे बेहद गंबीर है 600 बच्चे अगर कोई संस्तान में 600 बच्चे पढ़ रहे हैं और उन बच्चों के सुरक्षा के इंतिजाम है वो पूरे होने चाहिए फायर के जो चल नहीं रहा है अब सुची कि जगर जगर खामिया है तो जो भी कारवाई नहीं मानुसर है बच्चों के निकलने के लिए सेफ्टी जो पेरामेटर्स होने चाहिए किसी भी तरह की डिजाव साहिए आप नीचे सीडिया है पांच फिट चोड़ाई होने चाहिए बहुत सारी चीजों की यहां कमिया है कि इसके साथ में पूरी यहां की उपायुक्त होने और पूरी टीम कमिटी बना कर पूरी निकमुरेटर के अंदर ज़ो फ्षेत्र है जहां कोचिंग चल रही है जहां पॉस्टल्स चल रहे हैं उन सब के सुरक्षा से समंदीत पिरामिटर्स वो चेक किये जाएंगे और अगर नहीं मिलते हैं तो नियमानुसार जो कारवाई करने चाहिए उपी चाहिए बच्चों से भी बात किया आप मैंने छात्रों से मैंने बात की कि उनको बताया मैंने कि राजिंदर नगर में दिल्ली में जिस तरह की ग सुरख्षा के पैरामिटर्स पूरे है या नहीं है आपात इस्तरी में बाहर निकलने के द्वार है या नहीं है बिल्दिंग परिशन सब्सक्राइब जो एक इस तरह मना जा रही है और चाहिए इनके पास में नहीं बच्चों के लिए कोई ट्रेंइग होनी चीए कि उनको भी जो इतने हो कि इस तरह के डिजार्ट करेंगे बच्चों को साथ में यह भी बताया गया कि बच्चे और बच्चों के पैरेंट्स ऐसी कोई भी कोचिंग हो या लाइब्रेरी हो या बच्चों कोई भी जानकारी हो कि वो बिल्डिंग ठीक नहीं है या बिल्डिंग शर्ति ग्रस्त है, बिल्डिंग गेडे वाली है, या बिल्डिंग के बेस्मेंट के अंदर कक्षाएं, जो नियमानुसार सही नहीं है, वहां कक्षाएं हो रही है, इन सब की सुछना बच्चे उनके पेरेंट्स नगर निगम को अवश्य करवाएं, नगर न चुरू किया है, यहां आपकी इस तरह की जो गत्विद्यायों से चलेख हो रही थी, क्या कुछ तमी खामी आपके सामने आई अभी तक है, यह बहुत चोटा सा एरिया है, इसके अंदर 600 बच्चे पढ़ रहे हैं, और 600 बच्चों के अपोडिंग कक्षा में जो स्पेस होन है, अलारम इनका चलनी रहा है, इसके साथ में बिल्डिंग पर्मिशन यह दिखा नहीं रहे हैं अभी, अभी यह कह रहे हैं रस्ते में आ रहा है, उसका भी इंकिजार कर लेते हैं, क्योंकि जहां तक मुझे इनके बोडी लिंग्वर से पता चलता कि बिलिंग पर्मिशन अभी इनके पास में नहीं है, क्योंकि बच्चे जहां 600 बच्चे, मनला हमारे देश का बविश्य जहां पढ़ रहा है, वो सुरक्षित होना चाहिए, उनमें किसी भी तरह की लापरवाई है, वो बरदाश्ट नहीं कि जाई है, अपने अंडर्ग्राउंड में जाके देख चोटे-चोटे कमरों में बच्चो को बठाया होता, सुबह अमने आप वह देखा था, बड़ी संक्या में बच्चे थे, इतनी चोटे से अपने बताया मुझे अभी, मुझे शिकायद भी मिली थी, कि सुबह यहां बड़ी की तरह पढ़ाय गया, और अब इनके स्टाप का कहना है कि वो तो लंच रूम है, तो बिल्कुल जो परवाई होगी करेंगे, क्योंकि अगर सही होता तो बच्चे अभी भी वही पढ़ रहे होते हैं, अगर सही होता तो परवाई है, इस दे बच्चो को खाली करवाया गया, इतने कोचिंग सहस्तान है, यहां जितने भी ग हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, तो उनके खिलाब करवाई की जाए हैं, अभी एक कमिटी बना दी गई है, और कमिटी बनाने के वार में, अब कमिटी लगातार सभी जोन वाइज सब अपना अपना निरक्षन कर रहे हैं, निरक्षन के तहत आज आपको शाम तक बिजभा किटने को नोटिस जारी हुए है, जो भी नशन कारवाई हैं, वो किचयाई हैं, तो इस तरी कि घटना होती हैं, तब निगम प्रिशाशन के अ необход के उस्पाई का रहे हैं, और किषितरा आता है, समय समय पर जान्च के निरदेश भी होते हैं, फाय रहनमों सी नहीं है, तो हम उनको नोटिस भी जारी करते हैं, बिल्लिंग परमिशन नहीं है, तो हम सीजिंग की कारवाई भी होती है, समय समय पर कारवाई होती है, पर फिर भी राजिंगर नंगर की घटना है, वो बेहद दुखद घटना थी, और उस घटना को देखते हुए, मुझे लगा कि मेरे निर्क्षन करेगी, निर्क्षन के बाद में डेटा देंगी, और जो नहीं सही है, उनको जल्द ही पूरा सुरक्षा के इंतिजाम पूरे करवाने के निर्देश भी दी जाएगी, यह सब बिल्कुल सतत चलेगा, बच्चों की सुरक्षा के साफ में खिलवाड किसी भी हद निर्क्षा के बाद में तक बरदाश्ट नहीं किया जाएगा, बहुत तारी एती कोचिंग संस्तान है, जो बेस्मेंट में संचालित हो रही है, जहां पर पानी भढ़ने की संभावनाए है, और दिल्ली जैता मामला भी हो तकता है, अगर तेकिये, अलग अलग क्षेत्र की अलग लग होती है, कहीं भुकंप आता है, तो उस तरह के इंतजाम के चाहिए, कहीं पानी का जो है, बहाव क्षेत्र है, या उस लाइने, हर अलग लग क्षेत्र के अलग लग पेरामिटर्स होते हैं, राजस्तान में, जैपुर में जिस तरह की हम आशन का जदाते हैं, कि इस तरह की घटनाएं घटित हो सकती हैं, उनकी तो सुरक्षा के इंतिजाम है, वो पूर्टिया होने चीए, जैसे आगजनी की घटनाएं, क्योंकि यहाँ गर्मी बहुत रहती है, आगजनी की शोट सर्किट हो गया, आगजनी की घटनाएं बहुत मैतोकून होती है, तो हम उ महीने की अंदर अंदर सभी का सर्वे करवा कर उनको अनुसी जारी करने के लिए उनको प्रि дрith करें, जोन वाइजक्रिया लगाएं और उनको अनुसी दें, और अगर कोई अनुसी नहीं लेता है, तो उनके खिलाब सील करें, उनके खिलाब जो गारवाई होती है, वो की च पर आप देख पा रहे हैं सौम्या गुर्जर जो साथ ओपर के लिए कि दिल्ली में जो हाथसा हुआ हम नहीं चाहते कि किसी कोचिंग सर्स्थान में दुबारा देश के अंदर यह हाथसा हो और इसलिए हम खुद ग्राउंड पर जाकर और चक भी नच्चर कर रहे हैं साथिर उनको follow coaching संस्थान या फिर hostels कर रहे हैं या पर नहीं यह जो coaching संस्थान है यहाँ पर 600 बच्चे पड़ते हैं बड़ी strength यहाँ पर पड़ती है और इसलिए सौम्या गुर्जर कहना ही है कि उनकी सुरक्षा की जिमिदारी हमारी है लेहाजा हम खुद यहाँ पर ग्राउंड में सौम्या गुर्जर पूरी तरह से action mode में प्रिशासन अर्वाज में लाइफ तस्वीर हम तक मौचा रहे हैं अर्वाज ने सौम्या गुर्जर से बात दी कि उनका साथ तौपर कहना है कि अब हमनी जो team गटित की है वो जल्धी हमें रिपोर्ट सौपेगी और जहाँ जह खागिया नज़र आएंगी वहाँ पर action भी होगा अर्वाज नमारे साथ जुड़े हुए अर्वाज गाउन जिरो से लगातार रिपोर्ट आपके हम पहुचाने कर शुको तरह पूरी तरह से अलग मोट पर सौम्या गुर्जर कह रहे हैं कि कम्या हुई प्र आक्शन भी हो तो रास्ते में कच्रा और एवेवस्ता देखकर के एक दुकंदार को यहाँ पर तुरंट सीधे ही नोटिस समाने के लिए कह दिया गया ताकि इस तरह की गंदगी और जो तूट फूट है वो नहीं हो और आज़ पास इससे एवेवस्ता नहीं फैले क्योंकि दोड़ा कोच कोचिंग संसान की तरफ बढ़ रहे हैं तो हो सकता है कि वहाँ भी और चक निरिक्षन करके हालात का जायजा लिया जाए और आप देख सकते हैं कि पूरी टीम नगर निगम की यहां मौजूद है और आसपास के जितने भी कोचिंग संसान है उनमें सब में जो है उन्होंने जाएंगे बलके सीजर किया जाएगा जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है क्योंकि जादातर जो कोचिंग संसान है वो लंबे समय से यहां पर चल रहे हैं और इनके चलने की वज़े से आप देख सकते हैं कि यहां पर बैसमेंट के अंदर दम घुटन के माहूल में और काफी अलग स्थिसी के अंदर यहां पर पड़ाईयां करवाई जाती हैं जो कि नहीं होना चाहिए बच्चों का फ्यूचर खराब ना हो और किसी भी तरह की बरसाथ के मानसून के सीजन में अगर मान लीजीए सिच्वेशन पैदा होती है तो सिच्वेशन के अंदर यह इलसी एक इंस्टिट्यूट है कोंचिंग वहां पर यह पहुंचे हैं पूरी टीम के साथ में सीधे यहां पर जो है कारवाई दी जा रही है और यहां पर बाकाइदा सीधे मोके पर पहुंच करके जो सुरक्षा मानक हैं उनको जाचा जाएगा देखा जाएगा कि बई क्य इमर्जिंस एक जिट की कह तयार ही है आप पूरी टीम आने वाली है देखिए यह अभी आज सुबह इसके लिए बाकाइदा है कि स्पेशल टीम का गठन किया गया है और वो टीम बाकाइदा यहां मिलकर के करवाई कर रही है और यह टीम जो है पहुंच रही है जो है पहु क्या रूप नेखा रहेगी क्योंकि आपने देखा दिल्ली में जो हाथसा हुआ बड़ा गंभी रापसा दाड़ी उसको लेकर नगर निगम और क्या कुछ प्लानिए इसको लेकर कर रहे है और बच्चों की सुरक्षा के लिए किसी भी तरह के लापरवाई है वो परदाश नहीं की जाएगी आपने यहाँ पर सारी चीजे चेक थी बाकाइदा अलार्म बज़र हैं कि नहीं बज़र हैं इमर्जिंसी के और जो अगनिशामा की अंत्र हैं वो काम कर रहे हैं कि करें बच्चे यहां पर मुझूद हैं और प्लास के वर सीदे करने की कोशिश करने हैं सब्सक्राइब निए। मुलिधाती है जर समय तो आपको लगार सुखे पेरामिते स्कूलea तवाइनले करे कि दो प्रामिते स्क्वलेदे कर्फեर को तक टुब के Ads You कि सव अग्लेश Consumer bisher अचे करि अधो नगर मीमोचल आपको से गरी कन्थ के आटर तक बच्चे काफी एकदम से जो हरताय के इबार घबरा जाता है तो ऐसे में उनसे समवाद जो है प्रॉपर हो और प्रॉट के अपर बहुत जरूरी हो इस सिक्वएशन के अंडर आप देकुंगे तो यहाँ पर हर एक जो है रूम के बहार देखा जा रहा है उनसाल मैं जान हिस्की जा रही है कि अल्रम बज़ रहा है के नहीं यहाँ पर बच्चों को जो है डिजास्टर मेनेजमेंट के बारे में कितनी जानकारी है यह समवाद किया गया है दिल्ली वाले हाथसे से संग्यान लेकर किया सुधारात्मक कारिक किया जा सकते हैं यह भी बच्चों से संस्थान के मैनेजमेंट के लोग हैं उनसे बाचीत तरने की कोशिश की जाएगी समवाद किया जाएगा कि क्या सिच्वेशन है और किस तरह से यहालात बदल रहे हैं और बाची कौन से इलाका यह भी बताईए और इस इलाकी में कितने कोचिंग संस्थान को पढ़ते होंगे जिसी जगर खामिया है तुस खामियों को परका जाएगा उसके साफसे उसकर कारवाई भी ती जाएगा सुरक्षा की ανतिजाम में किसी तरकी कमी ना रहे इसकी पांच लोगों की बनाई गई है और इस कमिटी के यहाँ जान के डिसी है डिसी उपायुक्त मुख्यालय भी है इसके साथ डिसी खायर भी है तक्निकी अधिकारी भी साथ में है, क्योंकि बिल्डिंग अगर बनाते वक्त, बिल्डिंग बाइलोज के पोडिंग बनी है या नहीं बनी है, क्या बेस्मेंट में कक्षा चल रही है, वहां की परमिशन उनकी कक्षा के लिए है, या उनके स्टोरेज के लिए है, अगर स्टो कम है इसके साथ में वो बिल्डिंग पर्मिशन भी नहीं दिखा रहे थे क्योंकि वहां बिल्डिंग की पर्मिशन जहां तक है कि मुझे नहीं पाई गई है बिल्कुल नियमानुस और जो कारवाई होती है वो कारवाई की जाएगी तो मैं कोचिंग संचार लोगों के कहें कि एक तरीके से होसले इतने बुलंद हो गए कि किसी प्रकार का कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं उसके बाद भी वो अलग-अलग ब्रांचेश चला रहे हैं पुरे प्रदेश बर में देखिए जो अखबार के अंदर एकने बड़े विग्यापन पहला पेज दूसरा पेज और तीसरे पेज में विग्यापन देने की हर महीने विग्यापन देने की अगर हेसियत रखते हैं तो उनको हमारे देश के भविश्य है हमारे बच्चों का सुरक्षा के इंतजाम भी कि बिकल भी नर्मी नहीं बरती जाएगी सीधे सीजर होगा और जो पेरामेटर्स हैं वो फोलो करने ही होंगे जबकि मोटी रकम बच्चों से कमाई जाती है उनसे कीस ली जाती है और हर जगे ये कोशिश की जाती कि खुद को बहतर साबित किया जाए तो फिर कानून की पा किसी भी तरह की परिशानी नहीं हो इन तमाम चीदों को लेकर के यहां वकाइदा जाएज की जा रही है और मैनेजमेंट फ्लोर पर पहुंच चुकी है महापूर आप देख सकते हैं कि सीधे जो कोचिंग के जिम्मेदार हैं काउंसलर हैं उससे समात कर रही है और परामेट जित्या होंगी और एमेरजेंसी जो अलार्म है वो चेक किया गया यहां पर बाकाइदा दूसरी चीज़े चेक की गई सभी जगे अगर देखा जाए तो बारी की फजाज की जा रही है मैनेजमेंट से समवाद किया जा रहा है कि इनके पेरमीटर का हैं कागज का हैं और अन पर अनसान खरा है और किस तरह की जो है यहां पर वर्तमान इस्थितिया हैं सारी चीज़ों को लेकर के जाज की जा रही है और मैनेजमेंट वगरा सभी लोग यहां मौजूद हैं लगतार अपनी जानकारी और अपने डॉक्यमेंट उससे शेर कर रहे हैं महापोर से बता र हैं कि भी जो सुरक्षा मानक हैं वो फोलो किये ही जाने चाहिए क्योंकि मुसीवत तभी वक्त देखकर के नहीं आती है हालात देखकर के नहीं आती मुसीवत जब आती है तो बड़ी नुक्सान के साथ आती है और बड़ी परिशानिया पैदा कर जाती है ऐसे में न सिर्फ कोचिंग संसान बलके जैपुर के कई अर्बास बहुत अच्छा लाग रहा है तस्वीरों में पूरी तरह से अक्शन मोड में यहां पर नजर आ रहे हैं स्वाम्या गोर्जर महापौर लेकिन हमने यह एकसर देखा है कि प्रिशासन तभी जाकता है जब कोई हाथसा हो जाता ह यह एकसरसाइस समय समय पर अगर हो तो जाहिर तो पर कहीं ना कहीं सरेकिके हासों से बचा जा सकता है अर्बास जी बिल्कुल आप बिल्कुल आप सही करें कि हम सीधे बात करते हैं जैसे अभी अपनने शुरू किये एक अच्छी मुओब अगर हमें खोड़ा की इस तरह की घटना भी हो सकती है पानी कहीं से आगे दिली की वहां के अलग सीवेज का सिस्टम है जापूर के अलग डिजास्टर है कमिटी बिल्कुल कमिटी बनी है और कारवाई भी लगाता जारी है जी बिल्कुल तो आप देख सकते हैं कि जिस तरह से महापोर्ट समय गुर्जर ने कहा कि ये केवल ऐसा नहीं कि अभी शुरुआत हुई या फिर दिल्ली के भरोसा दिया है न्यूज 18 को अर्वाज अबर अबाद तराओस